मन्नु देख उसे, देख, देख उसे, क्या है, देख उसे, सभी ने जोगो इसी तरह सर से पाप तक धगवा होना चाहिए जी दादा जी, आरकश, ऐसा कर, तू भी बूर का पहनगा, घर के काम काज में लग जा, तरी ये रोज की चपर-चपर बंद हो जाएगी, अच्छा, तुके ये चाहता है, बैसे जो स्कूल में वाद्विवाद प्रती होगी, तरह होती है, उस में तो बड़ा कहता है, कि लड मज़ा कर रहा था, तुझे मुझ पर विश्वास नहीं किया, ए मनू, हम नहीं सोचा है, हम उमारे गाओं में, उन सभी समाज के बंदने में, जख़़वी महिलाओं में जाकर जावजुक्ता पैदा करेंगे, बिल्कुल थी एक चुनोती, बिहार के सहर सा जिले में साक्षर्ता अभियान का चलाया जाना, वो भी खास तौर से मुसले महिलाओं के बीच, सदियों से शिक्षा से दूर रही इन महिलाओं के दिलों में, साक्षर्ता का अलग जगाना कोई आसान काम नहीं था, मगर यहां के साक्षर्ता कर्मियों का उत्सा देखिये, बजाए हाथ पर हाथ धरे रहने के आगे बढ़कर उन महिलाओं को सामने लाए, जिन्होंने कभी बाहर के दुनिया देखी ही नहीं थी, पहली बार जब इनका वास्ता बाहरी दुनिया के सबसे खुश नसीब चिस किताबों से पड़ा, तो इनकी जिन्दगी खुश्यों से भर उठी, इन्हें ऐसा लगा कि अगर कहीं जन्नत है, तो वो किताबों में लिखी अक्षरों में छुपी है, तभी तो मजीदा कहती है, वो अब सब कुछ जान पैचान गई है, अपना नाम सिख गए, दसकत करने सिख गए, लापस चीठी लिखने करने सिख गए, मावक का नाम सिख गए, सब करने सिख गए, और अमिला ने जब पहले पहल पढ़ना शुरू किया, तो उसे घर में कुछ और है, ठीक लागए चेशाब हमा बेटी पहर ललक, दसकत करेले जाए इन गेल, अब बाके नाम लिखेले जाए इन गेल, ता अब हमरा ठीक छे, इन महिलाओं के बीच ज्यान का प्रकाश पहलाने वाली जुलेखा खातुन को भी शुरू में पती से खूब डान सुन बाईवान को सब कुछ से अपना समझ आज है, दस खतो करने के लिए कम सकम एक ही जजबा था, समाज के लिए कुछ कर गुजरने का पहले के हालाद कितने बत्तर थे, इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि पहले भी यहां एक बार अभियान चला था, मगर वो बीच में ही दम तोड़ गया था यह जगा भी कुछ ऐसी ही है, जहां समस्याओं का धेर है, इस जिले की गिंदी बिहार के सबसे पिछरे जिलों में होती है पानी, बिजली, सड़क, मकान, जैसे बुनियादी सुविदाओं से वंचित लोगों की दुरदशा का अंदाजा सहजी लगाया जा सकता है हर साल लाखों लोग बार की चपेड में आकर बेघर हो जाते हैं, खेती बारी का जो नुकसान होता है, सो अलग बड़ी संख्या में लोग काम की तलाश में पलायन हो जाते हैं, और जो यहां रहते हैं, वो किसी तरह खेती ग्रहस्ती से अपना गुजारा कर लेते हैं जाहिर है जहां लोगों के पास रोटी, कबड़ा, मकान जैसी मूलभूत चीजे नहीं होंगी वहां भला पड़ाई लिखाई की उमीद कैसे की जा सकती है पर साक्षर्ता अभियान को तो चलाना ही था क्योंकि कहीं ना कहीं इस सब के पीछे निरक्षर्ता रूपी भूत तो चिपा ही था सबसे पहला काम किया गया कि आपस में मिलजुलकर एक कारयो योजना बनाई गई जिसके तहट एक रणनीती बनाकर काम शुरू किया गया पूरे जिले में 4,35,000 लोगों की पहचान की गई जिनने पढ़ाने के लिए साक्षर्ता केंदर पर लाना था पहचान के बाद काम किया गया संगठन बनाने का टोला से लेकर जिला स्तर तकी समितिया बनाई गई जिससे अभियान हर स्तर पर सुचारू रूप से चल सके इस बात का खास ध्यान रखा गया कि संगठन में समाच के हर तबके की भागीदाई हो जब संगठन का आधार मजबुत हो चला तो काम किया गया पढ़ने लिखने का मौहल बनाने का गाव से लेकर शेहर तक जुलूस निकाले गए और नारा दिया गया हर माता की एक ही इच्छा बच्चा पाए स्कूल की शिक्षा जगा जगा समाच के प्रभावशाली लोगों को लेकर लगातार बैटकें की गई इतना ही नहीं लोग गीतों को लोगदुनों में पिरोकर साक्षरता संदेश गाव-गाव में फिलाया गया ताके खुद ही लोगों की अंदर पढ़ने लिखने की ललक पैदा हो गावालों को समझाया गया कि अगर वे पढ़लिक जाते हैं तो विकास की प्रकरिया का फायदा उठा सकेंगे समाज एक पिछरा पंदूर होगा और वे अपनी सही जगा हासिल कर सकेंगे इस अभ्यान से उन लोगों को सम्मान मिला जिने पहले बेकार और फाल्तू समझा जाता था समाज में उनकी कोई पूछ नहीं होती थी कुछ वर्ग के लोग हैं जो अत्यन्त दलित हैं समाज धारा में उनमें एक मनोवर्ति पैदा कर दी वेई कि सिक्षा उनका अधिकार ही नहीं है हमने उनमें चेतना जगाई कि सिक्षा उनका भी अधिकार है उन्हें विद्याले तक नहीं जाने दिया जाता था या वो नहीं जाते थे तो हमने उनी छेत्रों को प्रात्मिकता दी, हमने उनी छेत्रों में विद्याले को पहले खोला, अत्यंत गरीब का टोला हो, मुसहर का टोला हो, डूम का टोला हो, और उनी छेत्रों पर जादे दिया, तो उनी छेत्रों में जब जाग रुकता वरी, तो उससे उपर के लेडर इसका समाज पर काफी साकारात्मक असर पड़ा, स्थापित लोगों के बर्चस्व कुछ नौती मिली और एक नया वर्ग तयार हुआ, जो आम लोगों की आवाज बनी, यह वर्ग विकास के कारेक्रम सही डंग और सही जगा पर लागो हो, इसके लिए सीधा हस्तशेव करता है इसका नेत्रत्व भी द्वित्य पंक्ती की लोगों के हाथों में दिया गया, और निरक्षर्टा के खिलाफ लड़ी जा रही लड़ाई को दूसरी आजादी का जंग कहा गया यह हम सब जो है सो मिल करके चला रहे हैं, इसको सब मिल करके एक जन आंदोलन की रूप में चला रहे हैं इसलिए लोगों ने इसको स्विकारा और जो उनको संभावना देखी कि हम बास्तम में एक मास मुव्मेंट के एक भागेदारी बन रहे हैं और हमने कॉल भी दिया कि इसमें किसी को पैसे नहीं मिलेंगे सभी जो है संभ सेवा की भावना से इसकाम में आगे आएंगे हमारे पास काफी जो है सो वोलिंटियर्स मिले इसमें जो अनिम्पलाइड यूथ थे और गार्जन्स का भी काफी सपोर्ट मिला जब हमने इस तरह का कॉल दिया तो मास मुव्मेंट के नाम पर लोग जो है इस कार्जकरम से जुर गए लोगोंने पैसे को पीछे किया कहते हैं जब प्रयास अच्छा हो तो सोभावेक है नतीजा भी सुखद होगा वैसे तो हर जगा गाव देहात में लोग पढ़ते नजराते ही हैं पर सबसे महत्वपून बात जो हुई है वो यह कि इसकी बज़े से वे लोग साथ बैटकर पढ़ते हैं जो कल तक आपस में दूरी बनाए रखना चाहते थी आज वे अंगूचे की बज़ाए हस्ताक्षर करते हैं अखबार में देश-दुनिया की खबरे पढ़ते हैं किसी की बहकावे में तूरंत रही आते बल्कि सोच समझ कर अपना हर काम करते हैं परना लिखना शुरू के लिए दस्खत उसका जान लिए ने पर हावेगा कुछ हो पहला एक खाती शुरू के लिए तुछ इख लिए साक्षर्टा का सबसे पहला असर तो यह है कि हम लोग जब किसी भी कल्यानकारी, सरकारी, योजनाओं के लिए लाभार्थी चैन के लिए गाउं में जाते थे पहले तो अंगुठे निशानों का ही दर्सन होता था अब ऐसी इस्थिती नहीं है अब जब भी हम लोग लाभुकों के पास जाते हैं या जांस करने जाते हैं तो वह अंगुठे निशान के बदले में दस्थखत भी बनाते हैं यह एक पडिवर्थन धीरे धीरे आया है जो की सुख़द है भूले भाले गाव वालों की रुची साक्षरता अभियान में बनाए रखने के लिए सरकारी अधिकारी भी अकसर साक्षरता केंदर पर जाते जिसे पढ़ने वाले नवसाक्षरों में हमेशा उत्सा बना रहता सरकारी स्थर पर ये घोशना की गई कि जो गाव का व्यक्ति अभियान से जुड़ा होगा उसे हर स्थर पर प्रात्मिक्ता मिलेगी कि जो पंचायत पहले पुर्ण शाक्षर होगा वहाँ पर हम विकास के जितने लंबित कार्य हैं उसे प्रात्मिक्ता पर पुरा कर देंगे हमने यह भी कहा है कि जितने नवसाक्षर हैं उनको विकास कार्यक्रमों से हम जोरेंगे और इसका भी रिस्पोंस हो रहा है अब नवसाक्षरों से हमारे यहां मांग आ रही है और हम दीरे दीरे उसे सिमित साधनों में पूरा करते जा रहे हैं एक और बात यह हुई कि अभ्यान की बदौरत सधियों से परंपराओं में जकडी महिला समाज भी बड़ी तादाद में सामने आई और वे रचनात्मक कार्यों में जिट गई अभी तो आज साक्षर्ता की लाले मा हर तरफ अपनी चटा भी खेती नजर आ रही है जिससे सारा प्रेड सा रंगीन में हो चला है मैं तो ठक गई भाई अब चलना मेरे बस की बात में चाचा का घर तो भी बहुत दूर है क्या बात है मानू, तिरी तभियत तो ठीक है हाँ तू तो कभी ठकती नहीं दी बस में ठक गई आज मूट कुछ उगड़ा उगड़ा है बेना का तू तो कभी मेहनद करने से ठकती ही नहीं दी तुम्हें पता है कि किसान लोग कितनी मेहनद करते हैं यह लोग बेहनद नहीं करेंगे तो खाएंगे क्या सही है देख अभी तू नहीं कही दी कि जगा कितनी सुन्दर है हाँ पर पहाड़ी लाके तो इससे भी अधिक सुन्दर होते हैं अच्छा पर वहाँ की जिंदगी उतने ही कठिन है तो कहना क्या चाते हो मैं कहना यह चा रहा हूँ कि लगबक सभी प्राकरती सुन्दर है और दू दराज के लाके देखने में जितने खूबसूरत होते हैं उतने ही वहाँ की जिंदगी मुश्किल होती है अच्छा दूर दूर से लोगों को पानी लाना वड़ता है गाए भैस के चारी के लिए दिन भर घूमना पड़ता है तो? यही देखा जाए तो उन में चेशक्ती कि इनी जबरदस्त है न? हम जो काम करना है सो करना है कहते हैं पहाडी जगे केवल देखने में सुंदर होती है वास्तव एक जिंदगी बहुत कठिन होती है और अगर इस इलाके में जाकर कुछ करना हो तो परेशानियों की सूची लंबी है लेकिन अगर दृड इच्छा शक्ती के साथ कुछ किया जाए तो सफलता भी मिलती है कुछ ऐसा ही कर दिखाया है कुलापुर जिले के बेसरफ गाउं के साक्षरता कर्मियों ने उन आदिवासियों की जिंदगी में खुश्या बिखेरी है जिनकी जिंदगी विकास नाम के शब्द से को सो दूर थी जिले के अंतिम छोर पर बसा है ये गाउं यहां की कुलापादी तीन सो के करीब है वो भी एकी जगे पर इकठी नहीं बलकि दूर दूर तक छित्राई हुई खाने कमाने का मुख्य जरिया है जंगल में पश्यों को चराना और थोड़ी बहुत खेती बस इतने में ही मस्त रहते हैं ये आदिवासी अंदाजा आपको भी लग गया होगा हरे भरे खेतों से होकर आते मदूर गीतों से ये तो रही इलाके की बात गाउं में ज्ञान की प्रकाश का आगमन किया विध्यालय की शिक्षकों ने पहला काम जो किया गया वो था घर घर घूमकर निरक्षरों का पता लगाने का चली निरक्षरों का पता तो लग गया पर काम यहीं खत्म नहीं हुआ पढ़ने के लिए जो लोग आते थे, लोग नहीं आते थे, उसको क्या करना हमको दो बार की बार या चा बार, बार बार उसको घर में घर को जाना पड़ता था, घर के जाने के बाद उसको हमने बताया थे कि जो आपको क्लाश रो हो रहा है, प्लोड सक्षरत का वर्ग तो आपको तो वो लोग फसाते हैं, वो नहीं फसना हो, तो आपको क्या गरना है, पढ़ना अच्छा है. कि सारे गाववासी हाथ में स्लेट और किताब थामे घर से बाहर आ गए, वे हमें ये बताने को आतुर थे कि अब हम अनपढ नहीं रहे, चूंकि इलाका पारंपरिक ठहरा, तो इन आदिवासियों को साक्षरता कक्षा में लाने का तरीका भी पारंपरिकी इस्तमाल किया गया कक्षा शुरू होने से पहले घर घर जाकर नगाडे के साथ मुनादी कराई गई, कि चलो पढ़ने को कक्षा में चलो जब इतने प्यार से कक्षा में आने के लिए इने आमंतरत किया गया, तो फिर क्या ही घर में बैठने वाले थे, स्लीप पैंसिल उठाई और चल दिये कक्षा की ओर, पढ़ाई के प्रती ही कितने गंभीर है, इसका पता लगता है कि शिक्षक ने एक सवाल पूछा नहीं, क कि खड़े होकर तुरन जवाब दे दिया, किताबी क्यान के अलावा क्या कुछ और व्यावारिक फाइदा भी मिला है इने, जी हाँ, सुनीता वारक काटे कर तो यही कहती है, गाउं का प्रधान गंगाराम भी कोटे कर कहता है, कि गाउं में पढ़ाय लखाई की वजए से ही बिजली नसीब हुई साक्षर्ता कक्षा में इनको आम जिन्दगी से जुड़ी दूसरी चीजों के बारे में भी बताया जाता है, जैसे खेती करते वक्त किन-किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए और जब ये पढ़ लिग गए तो इसका पहला असर दिखा कि आज इनकी बात छोड़िये इनके बच्चे तक कक्षा में दिल लगा कर पढ़ते हैं, और सरकार की तरफ से सिलाई कड़ाई के लिए सिलाई मशीन भी दी गई हैं। जैसे कि गरीबों के लिए कुछ करना चाहिए, बेसहारों के लिए अनपड़ों को पढ़ाना चाहिए। हाँ, करना तो चाहिए। पर एक बात है, चाहे गरीबों, चाहे बेसहारा, चाहे अनपड़, इन लोग की हालत इतनी खराब क्यों है। ऐसा नहीं है कि इन लोग की भलाईय कल्याड के लिए कोई कुछ नहीं करता कई सरकारी योज़नाए हैं पर इन लोग को इसके वारे में बिलकुल भी जानगारी नहीं है इसलिए उसका फायदा नहीं उठा सकते है कुछ अलग और कुछ खास करने का जजबा तो हमेशा से एक 36 गड के लोगों में रहा है और बात जब 36 गड की रदैस्थ अली बिलासपूर की हो तो क्या कहने ये बात देखी जा सकती है इलाके की लोग कलाओं में और महसूस की जा सकती है लोगों की आम गती विध्यूं में कुछ साल पहले जब जिला राष्ट्रे साक्षर्ता मिशन की अगवाई में पढ़ने पढ़ाने का कारिकरम शुरू हा था तो इसकी गूंच पूरे हिंदुस्तान में सुनाई पड़ी थी जानते हैं क्यों पहली बार इस अभियान में इतनी बड़ी तादाद में जन भागिता देखने को मिली थी देखते ही देखते इसी जन अभियान ने पूरे जिले की तस्वीर ही बदल कर रग दी कहां आदिवासी अंचल के लोग जिनकी बधाली छुपाई नहीं छुपती थी रोजी रोटी की तलाश में इनका दरदर भटकना आम बात थी मदद के लिए कहीं जाते भी थे तो जुबान से आवास तक नहीं निकल पाती थी कहीं न कहीं इसके पीछे अशिक्षा रूपी भूती था जो भोले भाले आदिवासीयों को आगे बढ़ाने की बजाए पीछे धकेल रहा था लेकिन जिले में साक्षरता अभियान के चलने का असर दिखता है सरकारी कारेक्रमों के क्रियानवन में साक्षर्ता कार्यक्रम का ही नतीजा है कि बिलासपूर आज हिंदुस्तान के उन अग्रणी जिलों में है जहां पर सूचना के अधिकार को व्यापक पैमाने पर लागू किया जा रहा है आज शास्किय योजनाओं में इतना खुलापन है कि सारजनीक वित्रन प्रणाली की दुकान पर बोट तंगा नजर आता है जिसमें लिखा है कितनी सामगरी बंटी है और कितनी बच्ची है इसी तरह ग्राम प्रधान जन अदालत में गाववालों को गाव में हो रहे विकास कार्यक्रमों की जानकारी देता है एक तरफ तो बेशक साक्षर्टा कारेक्रमों के फलस्वरोप, सरकारी कारेक्रमों में जनता की भागिदारी बढ़ी लेकिन दूसरी तरफ समय की साथ-साथ साक्षर्टा अभियान में एक ठहराव सा आ गया जब स्वयम सेवक लोगों के पास जाते तो उन्हें तरह तरह की सवालों से होकर जूज़ना पड़ता अब चंदरी का बाई की ही बात कीजिए कहती है कि पढ़ने के लिए कैसे जाएंगे घर में छोटे छोटे बच्चे हैं कौशलिया भी यही कहती है कि पहले रोजी रोटी कमाने के रिए जाओं या पढ़ने ऐसे अंगिनत सवालों का उठना एक लिहास से जायस भी था तंग गलियों में बसी जुगी जोपडियों में रहने वाले ये लोग बुनियादी सुविधाओं से भी वन्चित थे रहने को घर नहीं पीने की पानी की व्यवस्ता इतनी खराब कि नलों के पाइप हमेशा गंदे पानी से भरी रहते थे शौचालाई के व्यवस्ता तो थी ही नहीं छोटे बच्चों के पढ़ने के लिए न तो आसपास कोई स्कूल था और नहीं लोगों के पास रोजगार का कोई साधन इन्हीं लोगों को ध्यान में रखकर अभियान आशा के नाम से अभिनव साक्षर्टा के शुरुवात की गई परंप्रागत साक्षर्टा आंदलोनों से अलग हट कर पहले पहल यहान लोगों की रोजमर्णा की जरूरतें पूरी करने पर जोर दिया गया लगातार बैठकों में लोगों को समझाया गया कि अभियान आशा की कारियों में अगर वे सेवागी बनते हैं तो उनकी जीवन में सुखत परिवर्तन आ सकता है हालांकि शुरुवात के दिनों में लोगों के मन में तरह तरह की आशंकाएं थी लेकिन धीरे धीरे उसे दूर किया गया कई जगों पर कारेकरताओं ने श्रमदान कर साफ सफाई की ताकि वे लोगों का विश्वास जीच सके पुराने मकान की जगे नए मकान बनाए गए गंदे पानी के निकास के लिए नाली का निर्मान किया गया पीने के पानी के लिए जगे जगे नन लगाए गए चौड़ी सडकें बनाए गई ताकि लोगों की आवाजाही सुगमता से हो सके इन सब के लिए सरकार ने सस्ते दरों पर रिण वसामगरी उपलप्त करवाई जमीन की पट्टे तो मुफ्ती दिये गए तभी तो उर्वशी की जुबां से इस तरह के आत्मविश्वास भरे शब निखलते हैं अपना घर मिल गया तो अपना खा रहे हैं अब अपना खुद का जमीन हो गया अब कोई कुछ नहीं बोल सकते ऐसा लगता है और दूसरे के मिल थे तो कोई भी कुछ बोल देता था तो अपने आप से डर की महसूस लगता था न कि आज यहाँ है कल भगा देंगे तो कहा जाएंगे इस टेक एक बात शुरू से देखने में ये आई कि बस्ती की महिलाओं में अभियान की प्रती काफी उतावला पन था जो पुरुशों में नहीं था यही वज़े रही कि बस्ती में कक्षा शुरू होने पर भी महिला ही बड़ी संख्या में सामने आई कला जथे की टीम भी पीछे नहीं रहती है बल्कि वो तो गीट संगीत की माध्यम से ऐसा समा तयार करती है कि लोग बस उसी में हो जाते हैं ये तो रही अभिनाव साक्षर्ता की बात अब जरा जिले की शक्ती प्रखन के पतेरा पाली गाउं में चल रहे समपून साक्षर्ता अभियान को देखें यहाँ भी आगे महिलाई हैं कैमेरा टीम के गाउं में पहुँशते ही सारी महिलाईं कतार बध होकर अपनी किताब लिए खड़ी नजर आती है थोड़े पल के लिए ऐसा लगा मानोगे हमें बतलाना चाह रही है कि हमने भी अपना नाता किताबों की संग जोड़ा है अब हम भी पढ़ने लिखने में पीछे नहीं है पढ़ो लिखो भाई मेरी बेहना पढ़ो लिखो जी मेरी बेहना पढ़ो लिखो जी आ आ इए का घगा घगा पढ़ो लिखो जी आ आ इए का घगा घगा पढ़ो लिखो जी